इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि तीज का त्यौहार आ गया है और तीज के त्यौहार पर हर किसी को सुंदर सुंदर सी dress डालने का, सजने संवरने का, अपने हाथों पर प्यारी प्यारी सी मेहंदी लगवाने का सबको शौक़ होता है। लेकिन इतनी गर्मी होती है कि आप कोई भी मेकअप कर लो, आपका मेकअप जल्दी से हट जाता है। अपने मेकअप को आप कैसे long lasting बना सकते हो, कैसे आपका पूरा दिन स्टे करेगा और ग्लो करेगा, तो इसके लिए चलिए जानते हैं हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले हमें अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए। फेस को अच्छे से वॉश करने के बाद हमें अपने फेस को डैप डैप मोशन में अच्छे से सुखा लेना है, ड्राई कर लेना है। कभी भी हमें अपने फेस को रब करके नहीं सुखाना चाहिए, ड्राई नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके फेस पर इससे हीट होती है। उसके बाद हमें क्या करना है कि आइस क्यूब लेनी है और आइस क्यूब से क्या होगा कि गर्मियों में जो आपके पोर्स ओपन हो जाते हैं वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे, वो क्लोज हो जाएंगे, तो इस जिससे पसीना कम आएगा और आपका मेकअप लॉन्ग स्टे करेगा। आप अच्छे से आइस क्यूब को अपने फेस पर अच्छे से रब कीजिए और रब करने के बाद उसको सूखने के लिए छोड़ दिए दीजिए। फिर आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग ही अपना प्राइमर चूज़ कीजिए। प्राइमर जैसे कि मैंने अपनी वीडियो में बताया भी था, अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप जेल प्राइमर लीजिए, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप क्रीम प्राइमर लीजिए। तो फ्रेंड्स, अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही आप अपना प्राइमर चूज़ कीजिए। मोस्टली तो क्या होता है, गर्मियों में सबको ही पसीना आता है, तो अपना जेल प्राइमर ही यूज़ कीजिए। उसके बाद जेल प्राइमर यूज़ करने के बाद अगर आपके पास फेस ऑयल, अगर आपको फेस पे ग्लो लानी है तो वन टू थ्री ड्रॉप्स आप अपने फेस पर जो है अप्लाई कीजिए और अप्लाई करने के बाद आप ऑयल को उसके अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग अपना फाउंडेशन चूज़ कीजिए। अगर आपकी है ऑयली स्किन तो आप ऑयल फ्री फाउंडेशन लीजिए और ऑयल फ्री फाउंडेशन लगाने के बाद कोई भी अच्छा सा आप कॉम्पैक्ट ले लीजिए अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग और कॉम्पैक्ट से अपने जो आपने बेस बनाया है उसको अच्छे से लॉक कर दीजिए, या फिर ट्रांसलूसेंट पाउडर जो भी आता है उस अगर आपके पास वो है तो उससे अपने फेस को अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई कीजिए और अपने मेकअप बेस को लॉक कर लीजिए। और लॉक करने के बाद आप अपने dress से मैचिंग कोई भी अच्छा सा कलर अपने लिप्स पे लगा लीजिए और लिप्स पे लगाने के बाद आप अब बारी आती है आईलाइनर की। आईलाइनर आप वाटरप्रूफ ही यूज़ करें, बेटर रहेगा गर्मियों में। आप लाइनर और काजल दोनों ही वाटरप्रूफ यूज़ कीजिए और काजल के नीचे थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा लूज पाउडर आप लगा लीजिए, जिससे आपका काजल फैलेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आपका मेकअप हो जाएगा परफेक्ट, long lasting. तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो मैं आपके लिए लेके आती रहूं। और आगे मेरी जो वीडियो आने वाली है वो है रक्षाबंधन पर आप कैसे अपनी dress के अकॉर्डिंग आप सुंदर सा hair style बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए इंतज़ार करते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो का।